नमस्कार, मैं doctor Puja Dewan, Dr Puja Dewan gynae chat पे कॉपर टी के फ़ायदे और नुकसान के पॉपुलर वीडियो के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए आई हूँ। पर आज इस एपिसोड Ask Your Gynaecologist में हम केवल एक प्रश्न का उत्तर देंगे कि क्या कॉपर टी लगवाने से आपके संभोग, सेक्सुअल लाइफ, इंटरकोर्स में कोई तकलीफ होती है या नहीं, क्या क्या एहतियात बरतनी चाहिए और क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस, प्रॉब्लम आ सकती हैं और आपको या आपके पार्टनर को कैसे पता चलेगा कि कॉपर टी सही जगह पर है, खिसकी तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है।
आपका सवाल हमारा जवाब। Ask Your Gynaecologist, Dr. Puja Dewan. The question and answer hour.
आज कबीलुद्दीन ये प्रश्न पूछते हैं कि मैम, फिजिकल होने पे क्या कॉपर टी अंदर जाने का डर तो नहीं होता? कृपया इस बात को समझे कि कॉपर टी बच्चेदानी के अंदर रखी जाती है एक पोजीशन पर। तो अगर आप संभोग करते हैं और आपका पुश या स्ट्रोक जाता है तो कॉपर टी जहां पर है वहीं रहेगी। ऐसा मत समझिए कि सेक्सुअल रिलेशन रखने की वजह से वो कॉपर टी बच्चेदानी से धक्का मार के बाहर निकल जाएगी, ऐसी कोई परिस्थिति नहीं होती। वो जहाँ पर सही जगह पर रखी है वो वहीं पर रहती है। बच्चेदानी का जो साइज़ होता है वो छोटा होता है, उसकी वॉल थिक होती है, तो कॉपर टी उसके थ्रू पेनिट्रेट करके पुश करके अंदर आपके पेट के चले जाएगी। ऐसे भ्रम में मत रहिए। दीपक पाल जी ने एक प्रश्न पूछा है कि कॉपर टी रखवाए हुए एक महीना हो गया, अब क्या शारीरिक मिलन करने से कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी? कि कॉपर टी माहवारी के दौरान पर आमतौर पर डाली जाती है। शारीरिक मिलन, संभोग, इंटरकोर्स, सेक्स करने से आपको कोई रोक टोक नहीं है। फायदा ही है कॉपर टी का कि ये गर्भ निरोधक है और कॉन्ट्रासेप्टिव की तरह एक्ट करता है, तो आप प्रेग्नेंट अपनी वाइफ को नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो एक फॉरेन बॉडी है, उसमें कॉपर भी रिलीज करता है, इरिटेट भी करता है और इम्प्लांटेशन यानी कि जब बच्चा बनता है तो चिपकने की जगह पर भी वो चिपकने नहीं देता। कभी कभी डॉक्टर ये एहतियात कहते हैं कि पहले महीने आप संभोग न करें, पर यह भी आवश्यक बात नहीं है। अगर ब्लीडिंग के दौरान या ब्लीडिंग के जस्ट बाद आपको कॉपर टी डला है तो वो कॉन्ट्रासेप्शन के लिए परफेक्ट है। आपको किसी एडिशनल सपोर्ट की या शारीरिक संबंध न रखने की सलाह को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। केवल ये बात होती है कि कॉपर टी कई बार एडजस्ट होने में तकलीफ होती है और जब कुछ पुश या स्ट्रोक लगता है तो क्रैम्पिंग, ऐंठन होती है यूट्रस के थ्रू, तो इसलिए पहले महीने एहतियातन कह देते हैं। और अगर आप संभोग कर भी रहे हैं पहले महीने तो एनीवेज दूसरे महीने पे आपको माहवारी ख़त्म होने के जस्ट बाद बुलाया जाता है कॉपर टी को पोजीशन को चेक करने के लिए, धागे को चेक करने के लिए। ऐसा वो तीसरे महीने के एंड पे भी बुलाते हैं और उसके बाद जब 3 महीने ख़त्म हो जाते हैं तो उसके अगले 3 महीने पे बुलाते हैं। जब 6 महीने ख़त्म हो जाते हैं तो 6-6 महीने पे कॉपर टी की पोजीशन को चेकिंग के लिए बुलाते हैं, क्योंकि कभी-कभी संभोग के दौरान कॉपर टी अपनी पोजीशन से हिल सकती है या खिसक सकती है, इसलिए बोला जाता है। आप सेफली बिना झिझक के रिलेशंस रख सकते हैं। अल्ताफ भाई वोरा का सवाल है कि मैम, मैंने कॉपर टी 2 साल पहले लगवाई थी, क्या इसकी वजह से मेरे संभोग सेक्सुअल रिलेशन की इच्छा कम हो जाती है? कॉपर टी लगवाने से आपकी सेक्सुअल ड्राइव, लिबिडो, सेक्सुअल इच्छा में कोई कोरिलेशन नहीं है, ना वो कम होगी ना वो बढ़ेगी। पर हम अगर इस तरह से देखें कि कॉपर टी हमने डलवाई है और वो गर्भ निरोधक है, तो हम तो उल्टा टेंशन फ्री हो गए कि अगर हम अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करते हैं और कॉन्डम भी नहीं इस्तेमाल करते हैं तो हमको प्रेग्नेंट होने के चांसेस ही नहीं है, हम तो उल्टा सेफ हो गए। इससे आप बेझिझक रिलेशन रख सकते हैं। कम होने का लिबिडो या सेक्सुअल ड्राइव का तो प्रश्न ही नहीं उठता। परेश कनौजिया जी का सवाल है कि कॉपर टी का धागा बराबर पीनिस पे यानी लिंग पर लगता है तो क्या करें? कॉपर टी डालते हैं तो कॉपर टी के नीचे धागा होता है, वो धागा एक लेंथ के हिसाब से काटा जाता है। अगर वो बहुत लंबा काटा गया है धागा तो वो हिट कर सकता है, डिस्टर्ब कर सकता है। पर ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ लंबे धागे ही आपको फील हो रहे हैं या डिस्टर्ब हो रहे हैं। अगर वो धागा आपको फील हो रहा है तो वो नॉर्मल बात है, पर अगर आपको इरिटेट कर रहा है या कोई प्रॉब्लम है तो हो सकता है वो रॉन्ग पोजीशन पे मुड़ा हो और आपकी वाइफ को एक बार डॉक्टर को दिखाने की आवश्यकता हो। ये भी पॉसिबिलिटी है कि कॉपर टी अपनी जगह से ही खिसक गई है और जिसको आप समझ रहे हो कि धागा फील हो रहा है वो एक्चुअली कॉपर टी का एक प्लास्टिक का हिस्सा या लिम्ब है जो आपको हिट कर रहा है और आपको तकलीफ दे रहा है। इसलिए डॉक्टर को दिखाना, उनकी राय लेना आवश्यक है कि क्या हैवी फिजिकल एक्टिविटी से कॉपर टी में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। Please understand, copper T securely uterus के अंदर रखी है और जो सर्विक्स है उसका माउथ नियरली क्लोज होता है और वो टाइट चीज़ है। आमतौर पे तो हैवी फिजिकल से कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, पर अगर आप कोई एटिपिकल एक्टिविटी ही करते हैं और आप इतना ज़्यादा फिजिकल स्ट्रोक्स करते हैं कि वो अपनी जगह से हिल जाए, तो कॉपर टी वैसे भी बिना फिजिकल एक्टिविटी के भी अपनी जगह से हिल सकती है। अगर आपको इसका शक है तो आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, दिखवा सकते हैं और हर महीने मेंसेस ख़त्म होने के बाद भी जाके चेकअप करवा सकते हैं। तो ये थे सेक्स और कॉपर टी के साथ जुड़े प्रश्नों के उत्तर। अगर हमारे उत्तर आपको पसंद आए, वाजिब लगे, तो इस वीडियो में ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Dr. Puja Dewan GynaeChat इस चैनल को आपसे लेती हूँ मैं डॉक्टर पूजा दीवान, अलविदा।